गाइस मैं आपको बता दूं, देखिए Mission Competition ने एक बार फिर से 67th BPSC के लिए प्रैक्टिस सेट ग्रुप स्टार्ट कर दिया, जिसका प्राइस जस्ट 151 रुपीस रखा गया है। देखिए इसमें 50 प्लस प्रैक्टिस सेट्स अपलोड कर दिए गए हैं अलग अलग कोचिंग संस्थान के, जैसे आस्था परफेक्शन, दृष्टि, बीपीएससी मेकर, इन सब के टोटल मिला के 50 से भी ज्यादा प्रैक्टिस सेट अपलोड कर दिए गए। अगर आपको जुड़ना है तो आप इतना जो है 151 का वन टाइम पेमेंट करिए और आप इसमें जुड़ जाइए। बिहार स्पेशल का हमारा क्राइटेरिया यही रहेगा, जस्ट नाइनटी नाइन रुपीज़ में आप जुड़ सकते हैं। इस नंबर पर आपको पेटीएम, गूगल पे, फोन पे किसी माध्यम से पेमेंट करके आपको पेमेंट भेजना है, स्क्रीनशॉट भेजना है व्हाट्सएप के ऊपर, आपको फिर ऐड कर लिया जाएगा। गाइस जिन्हें भी प्रैक्टिस सेट ग्रुप में ऐड नहीं होना टेलीग्राम के ऊपर, वो इंडिविजुअल प्रैक्टिस सेट्स ले सकते हैं। दृष्टि का टोटल एट सेट्स आप एटी रुपीज़ में ले सकते हैं। बीपीएससी मेकर का टोटल एक से लेकर सोलह सेट आप जस्ट सिक्सटी रुपीज़ में ले सकते हैं। Perfection and Aastha total twenty set seventy five rupees में ले सकते हैं। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट छत्तीस सौ एमसीक्यू साइंस स्पेशल जो है आप जस्ट वन फोर्टी नाइन में ले सकते हैं। इनमें से कोई भी PDF अगर आपको चाहिए, जस्ट इस नंबर पे आप पेटीएम, गूगल पे, फोन पे किसी माध्यम से पेमेंट कीजिए, स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पर भेजिए, आपको PDF हाथों हाथ वहां पे दे दिया जाए।
जय हिंद दोस्तों, welcome to the mission competition. 67 BPSC के लिए आप सभी को जैसा कि पता है हमारा कंटिन्यू प्रैक्टिस सेट चल रहा है और इस सीरीज में आज हम लोग आपके सामने प्रैक्टिस सेट नंबर दो लेके हाजिर हैं। कल हमने 67 BPSC का प्रैक्टिस सेट नंबर वन करवाया था, अगर वो आपने नहीं देखा है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा, आप डेफिनेटली जाकर देख लीजिए। आज हम लोग करेंगे सेट नंबर टू। ध्यान दीजिएगा, ये जो सेट नंबर टू होगा इसका कट ऑफ 105 मार्क्स रखा गया है। उम्मीद करता हूँ आप सब इसको टच करेंगे और बेहतरीन परफॉर्म करेंगे। कमेंट करके अपने स्कोर हमारे साथ जरूर जरूर शेयर करिएगा। चलिए तो आज का जो वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन हमारा आपके सामने रहा। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिएगा। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया था। किसको नियुक्त किया था यहाँ पे ये पूछा जा रहा है। ध्यान दीजिएगा, इल्तुतमिश ने बिहार अपना प्रथम सूबेदार अगर हम बात कर ले, ये मलिक जानी को इसने नियुक्त किया था। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ एकदम करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखिएगा क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। टोपरा तथा मेरठ अशोक स्तंभ दिल्ली कौन लाया था? टोपरा तथा मेरठ का जो अशोक स्तंभ है इसको दिल्ली कौन लाया था? ध्यान दीजिएगा, इसको दिल्ली अगर हम बात कर लें, फिरोज शाह तुगलक जो है इसको दिल्ली में लेके आया था। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। देखिएगा, किताबुल हिंद की रचना प्रसिद्ध लेखक का क्या नाम है? किताबुल हिंद जिसकी रचना करी थी उस प्रसिद्ध लेखक का क्या नाम है? देखिए उस लेखक की बात कर ले, उसका नाम है अल बरूनी। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, करेक्ट। अभी ध्यान दीजिएगा, अल बरूनी के बारे में अगर पूछा जाए तो इसका एक्चुअल नेम क्या था? इसका एक्चुअल नेम जो है ध्यान दीजिएगा, इसका नाम था अबू रेहान। ओके, अल बरूनी का एक्चुअल नाम था क्या? अबू रेहान।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर चार की ओर बढ़ते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर चार आपके सामने रहा। क्वेश्चन नंबर चार है, हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया था? हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया था? ध्यान दीजिएगा, इसने चुनार दुर्ग पे जो है प्रथम बार इसके अगर हम बात कर ले आक्रमण, देखिएगा 1532 में इसने करा था। क्लियर? तो इस हिसाब से हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। ऑप्शन में है ही नहीं 1532, ठीक है। ध्यान दीजिएगा 1532 में किया था और इस किले को उसने चार महीने तक घेर के रखा था हुमायूं, और जिसके बाद शेर खां ने हुमायूं की अधीनता आगे चल के स्वीकार कर ली थी, क्योंकि खाना वाना रसद का सब कुछ कमी उसको हो गया था। नंबर पांच देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने अपने बादशाह पति के लिए मकबरे का निर्माण करवाया था? मकबरे का निर्माण अपने बादशाह पति के लिए किसने करवाया था? ये करवाया देखिए हाजी बेगम ने। बी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। हाजी बेगम किसकी वाइफ थी? देखिएगा ये हुमायूं की वाइफ थी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए भाई नंबर छह देखिए, हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम कौन था? हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुस्लिम की बात कर ले, दारा शिकोह था ये। बी हमारा यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट हो जाएगा, करेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नंबर सात की ओर। क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने शेरशाह के शासनकाल में मुगल काल का स्वर्णयुग कहा जाता है? किस इतिहासकार ने शेरशाह के शासनकाल को मुगल काल का स्वर्णयुग जो है कह के डिनोट करा है? यहाँ पे बेसिकली क्वेश्चन ये पूछ रहा है। देखिएगा ए एल श्रीवास्तव ने ये ऐसा बोला है कि जो है शाहजहां का जो शासनकाल रहा है वो मुगल शासनकाल का, इसको गोल्डन एरा इसने इन्होंने बोला है ए एल श्रीवास्तव ने। नंबर आठ, guilty man of India partition पुस्तक के लेखक कौन है? देखिए इस पुस्तक के लेखक की बात कर लें तो इसके लेखक है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, राइट। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित से किसने बंगाल में द्वैत शासन प्रणाली डुअल गवर्नमेंट को समाप्त किया था? <coughs> माफी चाहूंगा। देखिए समाप्त किया था वॉरेन हेस्टिंग्स ने। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नंबर दस देखिएगा, किस गवर्नर जनरल पर महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? किस पे महाभियोग का मुकदमा चलाया गया था? देखिए महाभियोग का मुकदमा जो है ये भी वॉरेन हेस्टिंग्स के ऊपर ही चलाया गया था। नंबर दस हमारा करेक्ट हो जाएगा था। वॉरेन हेस्टिंग जो है अन्यायपूर्ण तथा निरंकुश कार्य के वजह से उस पर महाभियोग का मुकदमा चला था, जो 1788 से 1795 तक है ना, इस पे ये मुकदमा चला था, ध्यान रखिएगा।
सत्रह हो जाएगा, सत्रह सौ पंचानवे तक, ठीक है। चलिए भाई नंबर ग्यारह देखिएगा, भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना किसने की? भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस ने जो है भारत में न्यायिक संगठन की स्थापना करी है। ग्यारह का जो है हमारा क्या बी यहाँ पे बिल्कुल ही सत्य हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर बारह जी, चलिए बारह में देखिए सूची एक को सूची दो के साथ यहाँ पे मेल करवाना है, ध्यान दीजिएगा। देखिए मोपला विद्रोह केरल से रिलेटेड हो जाएगा, पाबना विद्रोह बंगाल से रिलेटेड हो जाएगा, उसका देखिए एका विद्रोह जो है ये रिलेटेड हो जाएगा अवध से, और बिरसा मुंडा विद्रोह बिहार से रिलेटेड हो जाएगा। करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक। चलिए नंबर तेरह देखते हैं हम लोग। तेरह नंबर में क्या है देखिएगा, यहाँ भी मिलान करना है, सूची एक और सूची दो के साथ यहाँ भी मिलान करना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। देखिए बैरकपुर विद्रोह ये नवंबर 1824 में जो है अगर हम बात कर लिए हुआ था। बहरामपुर विद्रोह ये कब हुआ था अगर हम बात करें तो ध्यान दीजिएगा ये हुआ था फरवरी अठारह सत्तावन में। संथाल विद्रोह कब हुआ था तो ये 55 से छप्पन के आसपास में हुआ था, और वेल्लोर विद्रोह जो है जुलाई 1806 में हुआ था। करेक्ट हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग नंबर 14 की ओर, ध्यान दीजिएगा इसको थोड़ा सा जूम इसके लो मैं इसको मैं करता हूँ आपके लिए। चलिए हाँ जी, चौदह नंबर देखते हैं हम लोग। चौदह नंबर क्वेश्चन में यहाँ भी मिलान करना है, ध्यान दीजिएगा भाई। तो यहाँ पे हमारा देखिए ब्रह्म समाज कहाँ से रिलेटेड हो जाएगा तो ये कलकत्ता से रिलेटेड हो जाएगा ब्रह्म समाज। मानव धर्म समाज किससे रिलेटेड हो जाएगा, सूरत से रिलेटेड ये हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं देखिएगा आर्य समाज ये कहाँ से रिलेटेड हो जाएगा तो भाई ये बम्बई से रिलेटेड हो जाएगा ना, नदवा उल उलमा ये लखनऊ से रिलेटेड हो जाएगा। करेक्ट कूट हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नंबर पंद्रह देखिएगा, यहाँ भी मिलान करने के लिए दिया गया है। देखिएगा प्रार्थना समाज का जो यहाँ पे मैचिंग हो जाएगा किससे हो जाएगा, सर सैयद अहमद खान से जो है अगर हम बात करें, माफ़ कीजिएगा सॉरी हाँ जी, प्रार्थना समाज महादेव गोविंद रानाडे से हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिएगा अगर हम बात कर लेते हैं उसके बाद यहाँ पे ओके रामकृष्ण मिशन, स्वामी विवेकानंद, सत्य शोधक समाज, ध्यान दीजिएगा ये रिलेटेड हो जाएगा ज्योतिबा फूले से। मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल ये सैयद अहमद खान से हो जाएगा। सी वाला हमारा यहाँ पे कूट सही बैठ जाता है, ठीक है।
चलिए नंबर 16 देखते हैं। भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को किस वाद यानी केस में फांसी की सज़ा सुनाई गई थी? देखिए इनको जो जिस केस में फांसी की सज़ा सुनाई गई थी अगर हम बात कर लें वो लाहौर षड्यंत्र केस था। 16 का बी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नंबर देखते हैं हम लोग 17 में क्या बोल रहा है देखिएगा। नीचे दिए गए मुकदमे की सूची अंत में दिए गए कूट का जो है यहाँ पे मिलान करना है। ध्यान दीजिए सबसे पहले लाहौर मुकदमा आ जाएगा, देन आफ्टर कानपुर मुकदमा आ जाएगा, उसके बाद आप ध्यान दीजिएगा ककोड़ी मुकदमा और फिर मेरठ मुकदमा। सी वाला हमारा यहाँ पे सही कूट बैठ जाता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 की ओर। गांधी जी ने अपना पहला सत्याग्रह आरंभ किया था। गांधी जी का पहला सत्याग्रह की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा ये गांधी जी का पहला सत्याग्रह कहाँ हुआ था? तो गांधी जी का पहला सत्याग्रह देखिएगा 1917 में कहाँ हुआ था? चंपारण बिहार में हुआ था। ठीक है, क्लियर, ध्यान रखिएगा इस बात का, चंपारण में हुआ था, कहाँ? बिहार के चंपारण में। क्लियर, तो हमारा ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, ऑप्शन में है ही नहीं वो। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं नंबर 19। निम्न में से किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग करा था? ठीक है, तो ये भूख हड़ताल का इन्होंने यूज़ किया था सबसे पहले अहमदाबाद हड़ताल के अंदर में। सी हमारा यहाँ पे सत्य हो जाएगा। नंबर 20 देखिएगा, 1917 से 1918, 17 से 18 में अहमदाबाद में गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? देखिए इसमें हिस्सा लिया किसने, अगर इसकी हम बात कर ले, देखिए मजदूरों ने इसमें हिस्सा लिया था, मध्यम वर्ग, कृषक, जनता, ये सब जो है इससे रिलेटेड नहीं थे, तटस्थ थे इससे, तो हमारा डी बीस का करेक्ट हो जाएगा। चलिए नंबर 21 देखिएगा, वर्ग ए बी रक्त वाला व्यक्ति किसी ऐसे व्यक्ति का रक्त ले सकता है जिसका रक्त वर्ग ब्लड ग्रुप कौन सा होगा? देखिएगा उसका ब्लड ग्रुप जो है ना कोई भी हो सकता है, समझिएगा ये यूनिवर्सल रिसेप्टर है। ठीक है, यूनिवर्सल रिसेप्टर है ये। ये वाला क्वेश्चन सिक्सटी सेवेंथ में पूछा गया क्वेश्चन है, 8 मई वाले पेपर में जो कैंसिल हो गया है। यूनिवर्सल रिसेप्टर है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसका। चलिए नंबर 22 देखिएगा, निम्न में से एंटीजन की मूल विशेषता क्या है? ठीक है, एंटीजन की मूल विशेषता की बात कर ले, ये होता है क्या? तो देखिएगा वो प्रतिरक्षियों में के निर्माण को प्रेरित करता है एंटीजन। बी हमारा यहाँ पे सत्य हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं नंबर 23 क्या बोल रहा है, जैविक सिस्टम, लिविंग सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ कौन सा होता है? इसमें उत्तरदायी पदार्थ की बात कर ले, ये होता है एंजाइम। सी करेक्ट होगा। <coughs> सॉरी। 24 देखिएगा, विटामिन डी में निम्नलिखित में से क्या पाया जाता है? देखिए विटामिन डी में जो है पाया जाता है कैल्सीफेरोल। बेसिकली विटामिन डी का ये रासायनिक नाम है कैल्सीफेरोल। नंबर 25 देखते हैं, अग्नाशय को पाचक रस में उत्पादन के लिए उत्तेजित करने वाला हार्मोन निम्न में से कौन सा होता है? अग्नाशय को देखिएगा, वो हार्मोन की अगर हम बात कर ले वो होता है सिक्रेटिन। सी एब्सोल्यूट करेक्ट हमारा यहाँ हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नंबर 26 देखिएगा, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने यह खोज की थी कि मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक परजीवी से होता है। ये खोज किसने करी है? ध्यान दीजिएगा, ये खोज किया था सर रोनाल्ड रॉस ने। सी हमारा यहाँ पे एकदम ही सत्य हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नंबर 27 देखते हैं। देखिएगा, सही जोड़े को मिलान करना है, यहाँ पे बताना है सही जोड़ा इनमें से कौन है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे रक्त अल्पता ये लौह तत्व की कमी से हो जाएगी। उसके बाद ध्यान दीजिएगा, गला घोटू ये आयोडीन की कमी से हो जाएगा, बेसिकली गोइटर जो हम लोग बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे रतौंधी नाइट ब्लाइंडनेस से विटामिन ए से हो जाएगा, बेरी बेरी विटामिन बी से हो जाएगा। करेक्ट कूट हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए नंबर 28 देखिएगा, हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए निम्न में से कौन सा खनिज आवश्यक है? तो हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए जो खनिज आवश्यक है वो है देखिए पोटेशियम। सी एब्सोल्यूट करेक्ट हमारा हो जाएगा। नंबर 29 देखिएगा क्या बोल रहा है, सूची एक को सूची दो के साथ यहाँ पे मिलाना है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मिलान करते हैं हम लोग। आइए ध्यान दीजिए, प्लेग ये रिलेटेड हो जाएगा जीवाणु से, राइट। एड्स हो जाएगा वायरस यानी विषाणु से, क्लियर। गंजापन, गंजापन हो जाएगा कवच यानी फंगी से, और मलेरिया प्रोटोजोआ से रिलेटेड हो जाएगा। सही कूट हमारा डी वाला हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नंबर तीस देखिएगा, एक पिकोग्राम बराबर होता है कितने के? तो एक पिकोग्राम जो है बराबर होता है ten to the power twelve gram के। सी करेक्ट हो जाएगा। नंबर इकतीस देखिएगा, सूची एक को सूची दो के साथ यहाँ पे मिलान करना है, ठीक है। सूची एक को सूची दो के साथ यहाँ पे मिलान करना है। ध्यान दीजिएगा, देखिएगा यहाँ पे क्यूसेक हो जाएगा प्रवाह की दर, इससे रिलेटेड हो जाएगा। बाइट जो है कंप्यूटर से रिलेटेड हो जाएगा। रिक्टर भूकंप से रिलेटेड हो जाएगा। बार दाब से रिलेटेड हो जाएगा। सही कोट हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, ये वाला जो क्वेश्चन है ये प्योर घटना चक्र का क्वेश्चन है। घटना चक्र साइंस जिसने ही पढ़ा होगा उसको ये वाला क्वेश्चन पता होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नंबर बत्तीस देखिएगा क्या बोल रहा है। नंबर बत्तीस, पायरोमीटर किसके मापन में प्रयोग किया जाता है? पायरोमीटर, देखिए पायरोमीटर जो है उच्च ताप क्या मापन में प्रयोग किया जाता है, क्लियर। सन का हीट वगैरह इसी से नापा जाता है। नंबर तैंतीस, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? इसका प्रतिपादन किया था देखिए न्यूटन ने। ए हमारा यहाँ एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, चौंतीस नंबर देखिएगा भाई, ऑटोमोबाइल के हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत है। तो ये सिद्धांत की अगर हम बात कर ले, ये सिद्धांत है किस रिलेटेड? तो ये पास्कल के नियम से रिलेटेड है। डी हमारा यहाँ पे सत्य हो जाएगा। नंबर पैंतीस देखिएगा, किस धातु से बनाई गई मिश्र धातु को हवाई जहाज तथा रेल के डिब्बों में पुर्जों के काम में लाया जाता है? देखिए कौन सा लाया जाता है, तो ये है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम का इस्तेमाल किया जाता है। सी यहाँ पे हमारा यहाँ बिल्कुल ही सत्य हो जाएगा।
नंबर 36, ट्यूबलाइट में निम्न दाब पर कौन सी गैस भरी होती है? ध्यान दीजिएगा, ट्यूबलाइट के अंदर में जो गैस भरी होती है अगर उसकी हम बात कर लें, आर्गन और नाइट्रोजन इसके अंदर भरा होता है, ए करेक्ट हो जाएगा। नंबर 37, निम्नलिखित में से किस उत्प्रेरक का उपयोग वनस्पति तेलों के हाइड्रोजनीकरण के लिए किया जाता है? तो ये इस्तेमाल किया जाता है, ध्यान दीजिएगा, निकेल का। बी हमारा यहाँ सत्य हो जाएगा, राइट। 38, खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाली गैस मुख्यतः कौन सी होती है? तो देखिए हमारा जो एलपीजी गैस होता है यानी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, एलपीजी में किस गैसों का मुख्यतः प्रधानता होती है? तो इसमें पाया जाता है, देखिएगा, मीथेन जो है ज़्यादातर मात्रा में पाया जाता है, ध्यान रखिएगा। खाना बनाने में प्रयोग की जाने वाले गैस में मुख्यतः अगर हम बात करें तो, ठीक है, ब्यूटेन और प्रोपेन भी बेसिकली इसमें होता है, लेकिन मीथेन की भी मात्रा होती है। क्लियर? चलिएगा भाई, हाँ thirty nine thirty nine thirty nine का करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे मैथ से क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं, मैं आपको आंसर बताऊंगा, स्क्रीनशॉट लीजिएगा आप और डेफिनेटली खुद से सॉल्व कीजिएगा। 39 देखिएगा, 39 का करेक्ट हमारा आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्लियर? चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग। नंबर 40 देखिएगा, 40 नंबर क्या बोल रहा है? 40 नंबर का करेक्ट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? 40 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D, 6 number. 41 का देखते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिएगा 41 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 4 हो जाएगा। 42 देखिएगा, 45% का यहाँ पे रूट 20 25 का इनका यहाँ वैल्यू निकालना, क्वेश्चन मार्क के नंबर जगह पे क्या होगा बताना है बेसिकली। 42 का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। 43 देखते हैं, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 234, ऑप्शन नंबर बी। क्लियर? 44 नंबर देखिएगा, 731 को ए, बी और सी में इस प्रकार बांटा जाता है कि ए को बी से 25% अधिक राशि मिलती है और बी को सी से 25% कम राशि मिलती है। इस धनराशि में सी का हिस्सा कितना है? इस धनराशि में सी के हिस्से की बात कर लें हम लोग कितना है, अगर इसकी हम लोग बात करेंगे तो देखिएगा इस धनराशि में जो सी का हिस्सा हो जाएगा वो 272 हो जाएगा, 272, जो ऑप्शन में नहीं है, ठीक है, ई हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। चलिएगा भाई <coughs> 45 देखते हैं, 16,800 की धनराशि का एक भाग 6% प्रति प्रतिवर्ष एवं दूसरा भाग 8% प्रतिवर्ष की दर से साधारण ब्याज पर उधार दिया गया। दो वर्ष के बाद धनराशि 19,000 हो जाती है, तो ब्याज की 6% दर पर उधार दी गई धनराशि कितनी हो जाएगी? देखिए धनराशि की बात कर ले, ये हो जाएगा 12,200 रुपया, ये हमारा सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, 45 देखिए, 46 देखिएगा, पांच संख्याओं का औसत 56 है, पहली चार संख्याओं का औसत 54 है, तो पांचवी संख्या का मूल क्या होगा? पांचवी संख्या का मूल हमारा हो जाएगा 64। 47, तीन पुरुष एक काम को 6 दिन में पूरा कर सकते हैं, पांच महिलाएं यही काम 18 दिन में पूरा कर सकती हैं। चार पुरुष और 10 महिलाएं मिलकर यह काम कितने दिन में पूरा करेंगे? देखिए ये लोग मिल के काम पूरा करेंगे 3 दिन के अंदर में, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अड़तालीस देखिएगा, एक व्यक्ति अपनी इच्छा अनुसार अपने धन को इस प्रकार बांटता है कि धन का आधा भाग उसकी पत्नी को, शेष भाग शेष धन का दो बटा तीन भाग उसके तीन पुत्र को बराबर बराबर तथा शेष उसकी चार पुत्रियों को बराबर बराबर <coughs> माफ कीजिएगा। यदि प्रत्येक पुत्री को बीस हजार रुपये प्राप्त होता है तो बताएं कि पुत्री को कितने रुपए मिलेंगे। देखिएगा पुत्री को जो रुपया मिलेगा, अगर हम बात कर लें तो पुत्री को जो रुपया मिलेगा वो हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, तिरपन हजार तीन सौ तैंतीस रुपया तैंतीस पैसा, सी करेक्ट हो जाएगा। उनचास देखिएगा, व्यय विधि के माध्यम से जीएनपी की गणना में क्या शामिल नहीं किया जाता है। देखिए इसमें जो शामिल नहीं किया जाता, अगर हम बात कर लें, मूल्यह्रास व्यय जो है शामिल नहीं होता है, सी करेक्ट हो जाएगा। नंबर पचास देखिएगा, निम्न में से किसे उत्प्रवाही द्रव माना जाता है? उत्प्रवाही द्रव, ठीक है, उत्प्रवाही द्रव जो है देखिए एफ आई आई को माना जाता है, ए करेक्ट हो जाएगा। नंबर इक्यावन, कौन सा बैंक पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया कहलाता था? देखिएगा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो है एसबीआई को कहा जाता था पहले, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नंबर पचास, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ के नियमों के अनुसार हर सदस्य को अपनी वैध मुद्रा का सममूल्य घोषित करना होता है अमेरिकी डॉलर के रूप में, और डैश क्या होगा? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, अगर हम देख लें तो हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्वर्ण के रूप में, ठीक है। माफ कीजिएगा, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 52 है, यहाँ देखिए ध्यान दीजिएगा, टाइपिंग मिस्टेक है, टाइपिंग मिस्टेक है जिस वजह से आंसर थोड़ा सा गड़बड़ाया, माफी चाहूंगा मैं। ध्यान दीजिएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा पाउंड स्टर्लिंग के रूप में, ठीक है ना, सी हमारा यहाँ पे सत्य हो जाएगा। चलिए तिरपन देखिएगा, जनसंख्या घनत्व का अर्थ क्या है? जनसंख्या घनत्व का जो अर्थ की बात कर ले, ये होता है प्रति वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में रहने वाले व्यक्तियों की संख्या, यही होता है जनसंख्या घनत्व, ए करेक्ट होगा। चौवन देखिएगा, भारत का निम्नलिखित में से कौन सा औद्योगिक घराना एयर एशिया इंडिया प्रवर्तकों में शामिल है? देखिए ये घराना की बात कर ले, कौन घराना है, तो ये है टाटा समूह, बी हमारा यहाँ पे एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पचपन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा एक राजकोषीय नीति का उपकरण है, उपकरण नहीं है, माफ कीजिएगा। तो राजकोषीय नीति का जो उपकरण नहीं की बात करें, ये हो जाएगा ब्याज दर, ठीक है, इंटरेस्ट रेट, क्लियर। चलिए भाई छप्पन देखिएगा, माल ढुलाई की क्षमता की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह माल ढुलाई की दृष्टि से पूछा जा रहा है, ध्यान रखिएगा इसका, माल ढुलाई की दृष्टि से सबसे बड़ा बंदरगाह हो जाएगा देखिए जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, ये हमारा ए एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। ध्यान रखिएगा माल ढुलाई के दृष्टि से पूछा गया है, ठीक है, और ये कहाँ है जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, ये है मुंबई में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर संतावन, बौद्धिक संपदा अधिकार से संबंधित व्यापार पहलू।
T R I P S trade related intellectual property rights तथा व्यापार के संबंध में उपनिवेश ट्रान ट्राम्स यानी कि ट्रेड रिलेटिव इन्वेस्टमेंट मेजर्स निम्नलिखित में से किससे ये रिलेटेड है, किससे संबंधित है? ये संबंधित है डंकल प्रस्ताव से। बी करेक्ट हो जाएगा। अंठावन देखिएगा क्या बोल रहा है अंठावन में। अंठावन में बोल रहा है किस वर्ष में खाद मिलावट निवारण अधिनियम प्रथम बार लागू हुआ? देखिए ये पहली बार जो है कब लागू हुआ था, तो ये हुआ था उन्नीस सौ चौवन में। बी सत्य हो जाएगा हमारा। आगे बढ़ते हैं हम लोग उनसठ नंबर देखिएगा, निम्नलिखित युग्मों में कौन सा सुमेलित नहीं है? इन युग्मों में कौन यहाँ पे सुमेलित नहीं है बेसिकली ये बताना है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन शहरी क्षेत्र के स्थानीय निकाय के चुनाव में महिलाओं के लिए स्थान के आरक्षण, ये जो है बिल्कुल ही करेक्ट नहीं है। देखिएगा हिंदू विवाह अधिनियम आया था 1955 में, ठीक है, है ना। और अगर हम बात करें तिहत्तरवां की, अगर हम बात करें तिहत्तरवां नहीं था, अगर चौहत्तरवां था जो जिसमें कि बोला गया था कि महिलाओं को जो है स्थानीय निकाय के चुनाव में महिलाओं के लिए स्थान का आरक्षण, ये चौहत्तरवां में किया गया था, तिहत्तरवां में नहीं किया गया था। तो इस वजह से हमारा तिहत्तर जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये मैच नहीं है, बाकी सारे के सारे मैच्ड हैं। हिंदू उत्तराधिकारी अधिनियम छप्पन में आया, सती निरोध अधिनियम सतासी में आया, ठीक है। चलिएगा भाई नंबर साठ देखते हैं हम लोग। भारतीय संविधान के निम्न अनुच्छेदों में से किस एक के अधीन राज्यपाल राष्ट्रपति के विचार के लिए किसी भी विधेयक को रिजर्व रख सकता है, आरक्षित रख सकता है? ये रख सकता है अनुच्छेद 200 के तहत। बी करेक्ट हो जाएगा। इकसठ देखिएगा, राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? देखिए राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख की बात कर ले, ये राज्यपाल जो है राज्य सरकारों का संवैधानिक प्रमुख होता है। इसी के नाम से सारे के सारे जो है काम होते हैं राज्य में। किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा जारी ऑर्डिनेंस का अनुमोदन होना आवश्यक है, तो ये जारी होना आवश्यक की बात कर लें, ये देखिए राज्य की विधायिका द्वारा होना आवश्यक है, बी करेक्ट होगा। तिरसठ देखिएगा, भारत में राज्य विधान पालिका और स्टेट लेजिस्लेटिव का उच्च सदन कौन सा है? देखिए स्टेट लेजिस्लेटिव का उच्च सदन की बात कर ले, ये हो जाएगा विधान पालिका परिषद, ए यहाँ पे हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। <coughs> माफी चाहूंगा। 64 देखते हैं, उच्च न्यायालय की परमा, परमादेश जारी करने की शक्ति के अंतर्गत क्या आते हैं? इसके अंतर्गत ध्यान दीजिएगा जो हमारे आएंगे वो हो जाएगा संवैधानिक अधिकार, संवैधानिक अधिक, सांविधिक अधिकार, मौलिक अधिकार, ऑल ऑफ these हो जाएगा। देखिए सारे के सारे आएंगे। ध्यान दीजिएगा गाइस, माफी चाहूंगा अगर आप लोगों को अगर साउंड आ रहा होगा ज़्यादा, हमारे बाजू में है शादी और बैंड वैंड बज रहा है, अगर थोड़ा सा भी डिस्टर्बेंस हो रहा होगा तो माफ़ी चाहूँगा। आज एक दिन के लिए थोड़ा सा आप लोग एडजस्ट कर लीजिए। नंबर पैंसठ, निम्न में से कौन एक रीट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है? तो ये रीट जो है अगर हम बात कर लें कौन सी रीट है ये, तो ध्यान दीजिएगा ये रीट हो जाएगी प्रतिषेध, है ना, प्रोहिबिशन जिसको हम लोग बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखिएगा केंद्र तथा राज्यों के मध्य शक्तियों के वितरण के लिए भारत का संविधान तीन सूचियों को प्रस्तुत करता है। निम्न में से कौन से अनुच्छेद शक्तियों के वितरण को विनियमित करते हैं? देखिएगा ये विनियमित करते हैं कौन, तो अनुच्छेद 245 और 246, डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सड़सठ, केंद्र राज्य संबंध किस सूची में है? देखिए केंद्र और राज्य संबंध जो है ये आता है हमारा सातवीं सूची के अंतर्गत, सी सत्य हो जाएगा हमारा। ठीक है, अड़सठ देखिएगा, भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र राज्य विधायी संबंधी संबंध दिए गए हैं? अभी अभी हमने बात किया है, ये भाग ग्यारह में हो जाएगा। ठीक है, भाग ग्यारह में ये हो जाएगा, और ध्यान रखिएगा है ना, अनुसूची कौन सा हो जाएगा, छठा अनुसूची हो जाएगा। चलिए भाई नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है हमारा संघ लोक सेवा आयोग अपने वार्षिक प्रतिवेदन सौंपता है, तो ये अपना वार्षिक प्रतिवेदन सौंपता है राष्ट्रपति साहब को, बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक, सत्तर देखिएगा, मंडल आयोग जिससे जिसके प्रस्तावों को अक्षुण्ण विवाद का सूत्रपात किया है, इसको गठित करने वाले कौन थे? देखिएगा इसका गठित मंडल आयोग का जो है गठन किया गया था, अगर हम बात कर लें ये किया गया था मोरारजी देसाई सरकार के द्वारा, बी करेक्ट हो जाएगा। इकहत्तर, लाभ के गतिशील सिद्धांत का प्रस्तावक कौन था? इसका प्रस्तावक की बात कर ले था क्लार्क, ए करेक्ट हो जाएगा। बहत्तर, किस प्रकार के उत्पादों के लिए सीएसीपी न्यूनतम समर्थन कीमत की सिफारिश करता है? तो न्यूनतम समर्थन की सिफारिश का जो प्रस्ताव करता है, देखिए कृषि उत्पाद करता है, बी हमारा यहाँ पे सत्य हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। <coughs> नंबर 73, ऐसी अर्थव्यवस्था को क्या कहते हैं जिसका शेष विश्व में कोई संबंध नहीं हो? तो ऐसी अर्थव्यवस्था को हम लोग देखिएगा संवृत या बंद अर्थव्यवस्था कहते हैं, बी करेक्ट हो जाएगा। चौहत्तर, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना क्या है? देखिएगा ये जो है ना एक जीवन बीमा योजना है, सी करेक्ट हो जाएगा। 75 देखिएगा, निम्न में से किस योजना को 2015 में एपीवाई द्वारा बदल दिया गया था? देखिए एपीवाई द्वारा जो है बदल दिया गया था स्वावलंबन योजना को, बी हमारा यहाँ पे सत्य हो जाएगा। 76 देखिएगा, बिहार के कुल पंचायत समितियों की संख्या कितनी है? तो बिहार के कुल पंचायत समितियों की संख्या की बात कर ले, ध्यान दीजिएगा 534 ये हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा। 77 देखिएगा, होली के पर्व पर ग्रामीण द्वारा कौन सा नृत्य किया जाता है होली के पर्व के ऊपर? तो ये जो नृत्य है ये होता है देखिए जोगिड़ी नृत्य नृत्य, ठीक है, सी हमारा सही हो जाएगा। 78 देखिएगा, बुद्ध ने सबसे पहले किन दो बंजारों को बोध गया में अपना शिष्य बनाया था? तो ये जो बंजारों को बुद्ध ने बोध गया में अपना शिष्य बनाया, अगर इसकी हम लोग बात कर ले, ये हो जाएगा तपस और भल्लिक को। सी हमारा यहाँ पे एकदम करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए 79 देखिएगा, किस बिहार मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? ठीक है, बिहार मानवाधिकार आयोग का प्रथम अध्यक्ष देखिएगा, इसका प्रथम अध्यक्ष नियुक्त किया गया था न्यायमूर्ति श्री एस एन झा जी को। सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 80 देखिएगा, मुख्यमंत्री निजी पौधशाला योजना को किस नाम से जाना जाता है? देखिए इसको जाना जाता है हरियाली मिशन के नाम से भी जाना जाता है, बी सही हो जाएगा, ठीक है। एक्चुअल नाम इसका क्या है? मुख्यमंत्री निजी पौधशाला योजना। इक्यासी देखिएगा, बिहार किस क्षेत्र के संबंध में बसाती नूल उन्स एक मूल्यवान स्रोत है? देखिएगा ये मूल्यवान स्रोत हो जाएगा तिरहुत का, ए करेक्ट हो जाएगा। बिरासी, बिंबिसार ने किस शासक के उपचार के लिए अपने राजवैद्य जीवक को भेजा था? ध्यान रखिएगा, बिंबिसार ने देखिएगा प्रधोत के उपचार के लिए अपने राजवैद्य जीवक को जो है भेजा था। क्लियर है इसका एकदम, मतलब ये बहुत बार ये क्वेश्चन पूछ चुका है तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्रधोत जो कि अवंती का ये शासक था, उसके उपचार के लिए अपने राजवैद्य को इसने भेजा था। अब देखिए तिरासी नंबर, पटना में डेविस कप के मुकाबले किस खेल किस वर्ष खेले गए थे? पटना में डेविस कप का जो मुकाबला है ये किस साल खेला गया था? देखिएगा 83 का जो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये हो जाएगा 1970 में, ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखिए चौरासी, बिहार के कौन कौन जिले पूर्वी सीमा पर पश्चिम बंगाल से स्पर्श करते हैं? <coughs> देखिएगा ये स्पर्श करते हैं किशनगंज, पूर्णिया एवं कटिहार, डी करेक्ट हो जाएगा। पचासी देखिए, उड़ीसा से अलग बिहार विधान परिषद का गठन कब किया गया? देखिए उड़ीसा से अलग बिहार विधान परिषद का गठन जो है ये 30 अप्रैल 1938 को किया गया, सी करेक्ट हमारा यहाँ हो जाएगा। 86 देखिए, मौर्य काल में नकद लिया जाने वाला नमक कर क्या था? <coughs> माफ कीजिएगा, मौर्य काल में नकद लिया जाने वाला जाने वाला नामक कर, मतलब जो नकद लिया जाता था टैक्स, उसका नाम क्या था? देखिएगा उसको हम लोग हिरण्य बोलते थे, ए हमारा यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। भागलपुर जिला स्थित बीहरपुर किस आंदोलन संबंधित है? देखिए भागलपुर जिला में जो बीहरपुर जो स्थित है ये रिलेटेड है किस आंदोलन से? तो ध्यान दीजिएगा ये रिलेटेड है भारत छोड़ो आंदोलन से, डी करेक्ट होगा। 88 एक जुलाई को किनके जन्म दिवस को राज्य में चिकित्सा दिवस के रूप में मनाया जाता है?
वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, देखिएगा डॉक्टर विद्याचंद्र राय जी के जन्मदिन को जो है राज चिकित्सा दिवस के रूप में मनाया जाता है। नवासी देखिएगा, भारत में नवी नवी मुंबई इंडस्ट्रियल कॉरिडोर की स्थापना किस देश के वित्तीय एवं तकनीकी सहयोग से की जा रही है? देखिएगा इसकी स्थापना किया जा रहा है जापान के हेल्प से, बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग नंबर नब्बे, एमआरटीपी आयोग को निरस्त करके उसके स्थान पर निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की गई थी? देखिएगा ये स्थापना किया गया था प्रतिस्पर्धा आयोग का, ए करेक्ट हो जाएगा। इक्यानवे, स्वराज आम जनता के लिए होनी चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा की। देखिएगा इस सूत्र की घोषणा की थी सी आर दास ने, ए हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 92 देखिएगा, कांग्रेसी नेताओं द्वारा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड की निंदा करने पर कई नरमपंथी ने पार्टी को छोड़कर निम्न में से कौन सी पार्टी का गठन किया था? तो ये गठन किया था, अगर हम बात कर लें, देखिएगा इंडियन लेबर फेडरेशन ने, लेबर हो जाएगा यहाँ पे, टाइपिंग मिस्टेक है, है ना, ध्यान रखिएगा। चलिए भाई 93 देखते हैं हम लोग। 93 नंबर पे क्या बोल रहा है, निम्न में से किन लोगों ने 16 दिसंबर 1922 को इंडिपेंडेंट पार्टी बनाने का निर्णय लिया था? देखिएगा ये इंडिपेंडेंट पार्टी बनाने का निर्णय लिया था मदन मोहन मालवीय जी ने और मोतीलाल नेहरू ने। डी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। चौरानवे देखिए, जम्मू एवं कश्मीर भारत का अभिन्न अंग बना, कब बना ये? तो भारत का अभिन्न अंग बना देखिए 26 अक्टूबर 1947 को। सी एब्सोल्यूट करेक्ट हमारा यहाँ हो जाता है। चलिए भाई 95 देखते हैं हम लोग। भारत वर्ष के विभाजन के समय भारत के निम्नलिखित में से किस एक प्रांत ने एक संयुक्त एवं स्वतंत्र अस्तित्व के लिए योजना सामने रखी थी? ये योजना सामने रखी थी देखिएगा पंजाब ने, ए करेक्ट हो जाएगा। छियानवे, सच्चिदानंद सिन्हा किसके साथ जुड़े थे? सच्चिदानंद सिन्हा की बात कर ले, देखिएगा ये जुड़े हुए थे भारत छोड़ो आंदोलन के साथ ये जुड़े हुए थे, ए हमारा करेक्ट होगा। 97 देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश युग की केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली तथा स्वतंत्र भारत की संसद में अध्यक्ष का पद संभाला था? तो ये पद संभाला था, अगर हम बात कर ले किसने संभाला था, तो जीवी मावलंकर जी ने संभाला था, बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए 98 देखते हैं, 1946 में गठित अंतरिम कैबिनेट की अध्यक्षता किसने करी थी? देखिएगा अंतिम कैबिनेट का अध्यक्षता जो है ये करा था जवाहरलाल नेहरू जी ने, बी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर। 99, निम्नलिखित से किस स्थान पर मानव के साथ कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है? तो ये साक्ष्य मिला है अगर हम बात कर ले बुर्ज होम से, ए करेक्ट होगा। 100, ऋग्वेद में निम्नलिखित किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों संबंध में संबंध का सूचक है? देखिए ये सूचक अगर हम बात कर ले ये है कुभा और कुर्मू, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक।
<coughs> 101 देखते हैं, निम्नलिखित से किस बौद्ध ग्रंथ में संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं? देखिए संघ जीवन के नियम जो है ये विनय पीटक के अंतर्गत प्राप्त होते हैं, बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए भाई 102 देखते हैं हम लोग। यहाँ पे 102 में क्या बोल रहा है देखिएगा, सूची एक को सूची दो के साथ यहाँ पे जो है मिलान करना है, राइट। जैन धर्म ये पावापुरी से रिलेटेड हो जाएगा, हिंद, हिंदू धर्म ये वाराणसी से रिलेटेड हो जाएगा, इस्लाम धर्म मदीना से रिलेटेड हो जाएगा और ईसाई धर्म वेटिकन से रिलेटेड हो जाएगा। सी हमारा यहाँ पे एकदम ही सब कूट बैठ जाता है, सही सही। चलिए सूची एक को सूची दो के साथ यहाँ पे मिलान करना है, इसमें भी देखिएगा इसको मिलान अगर हम लोग करते हैं तो कौशाम्बी हो जाएगा रानाभर स्तूप से, ठीक है, माफ़ कीजिएगा एक्सट्रीमली सॉरी, कौशाम्बी हमारा हो जाएगा घोषिताराम मठ से, एक हमारा दो करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद देखिएगा कुशीनगर रानाभार स्तूप से रिलेटेड हो जाएगा, सारनाथ धमेख स्तूप से रिलेटेड हो जाएगा, श्रावस्ती जो है अगर हम बात कर ले श्रावस्ती सहेत समेत से सहेत महेत से रिलेटेड हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग 104 देखते हैं, विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ? विक्रम संवत देखिएगा, विक्रम संवत स्टार्ट हुआ था संतावन ईसा पूर्व से, बी करेक्ट हो जाएगा। 78 धर्मशास्त्र में भू राजस्व की दर क्या है? धर्मशास्त्र के अंदर भू राजस्व की दर जो है एक बट्टा छः हो जाता है, सी करेक्ट हो जाएगा। 106 एलोरा गुफाओं का निर्माण कराया था किसने? देखिए एलोरा गुफाओं का निर्माण जो है अगर हम बात कर लें ये करवाया था राष्ट्रकूटों ने, सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग 107 नंबर देखिएगा, कुमार संभव महाकाव्य किस कवि ने लिखा? कुमार संभव महाकाव्य ये लिखा है देखिए कालिदास जी ने, डी करेक्ट हो जाएगा। 108 हिमालय की रचना समानांतर विलय से हुई जिसमें प्राचीनतम श्रेणी कौन सी है? इसमें प्राचीनतम श्रेणी की बात कर लें, देखिएगा ये ट्रांस हिमालय का श्रेणी हो जाता है। ठीक है, ये हिमालय जो देखिए बेसिकली ये तीन लेयर्स में ये बेसिकली बटा हुआ है, ठीक है, है ना। ये हो जाएगा आपका शिवालिक, शिवालिक हिमालय, ठीक है, जो कि एकदम बेसिक इसको बोल लीजिए, ये लघु हिमालय का भाग हो जाता है, और ये वाला जो है ये महान हिमालय का भाग है, ठीक है, महान हिमालय। और इसके पार का जो ये जो हिस्सा है जिसके अंदर कैलाश, जास्कर, काराकोरम यहाँ पे मिल जाएगा, यहाँ कैलाश है, जास्कर है, है ना, ये सारे एरिया जो है इसी को ट्रांस हिमालय वाला एरिया बोला जाता है। ठीक है, चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग।
चलिए हम्म 109 देखिएगा, भारतीय समुद्र शास्त्रियों ने अरब सागर के तल में मुंबई से पश्चिम दक्षिण पश्चिम में लगभग 455 किलोमीटर दूर एक नए 1505 मीटर ऊंचे पर्वत की खोज की है। इस पर्वत का नाम क्या है? देखिएगा, इस पर्वत का नाम है रमन सागर पर्वत। बी हमारा यहाँ पे सत्य होगा। 110 देखिएगा, भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसे भारत का कोहिनूर कहा जाता है? देखिएगा, भारत का कोहिनूर अगर हम इसकी बात कर ले, भारत का कोहिनूर कहा जाता है आंध्र प्रदेश को। क्लियर, बी हमारा यहाँ पे एकदम ही करेक्ट हो जाएगा। 111 देखते हैं क्या बोल रहा है, भील जाति कहाँ पाई जाती है? देखिएगा, भील जाति ये कहाँ पाई जाती है? ये महाराष्ट्र के अंदर मिल जाएगा आपको, डी करेक्ट हो जाएगा। 112 यहाँ भी देखिए कूट मिलान है, इस वाले क्वेश्चन में काफ़ी ज़्यादा कूट मिलान है, जिस वजह से ये वाला सेट थोड़ा सा टफ बन जाता है। देखिएगा, इसमें जो है गंगा नदी ये रिलेटेड हो जाएगा सोन से, गोदावरी रिलेटेड हो जाएगा मंजरी से, कृष्णा रिलेटेड हो जाएगा भीमा से और यमुना रिलेटेड केन से हो जाएगा। डी वाला हमारा सही कूट बैठ जाता है 112 का डी। चलिए 113 देखते हैं, भारत के उत्तरी मैदान में शीत ऋतु में वर्षा होती है। तो शीत ऋतु में जो वर्षा होती है वो देखिए पश्चिमी विक्षोभ पवनों से होता है, ए करेक्ट हो जाएगा। 114 इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल क्या है? इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल जो है हरिकेन बैराज जो है हो जाएगा। <coughs> माफी चाहूंगा। 115 राउरकेला इस्पात संयंत्र को लौह अयस्क की आपूर्ति कहाँ से होती है? देखिए, इसे लौह अयस्क की आपूर्ति की अगर हम बात कर लें, यह आपूर्ति कहाँ से होती है? देखिएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा क्योंझर से, ए करेक्ट हो जाएगा। 116 भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह जो है देखिए मुंबई बंदरगाह हो जाएगा, बी करेक्ट हो जाएगा। 117 देखिएगा, हाइड्रोजन, हीलियम तथा मीथेन प्रमुख गैस है जो विद्यमान होती हैं। देखिएगा, ये विद्यमान होती हैं बृहस्पति, शनि तथा मंगल पर, बी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा, ठीक है। 118 देखिएगा, जिस दिन रात जिस कारण होते हैं वह है, देखिए दिन और रात जिस कारण से होता है वो कारण हो जाएगा भू परिभ्रमण, बी हमारा सही हो जाएगा। नंबर 19, मानव ने चंद्रमा पर पहला कदम कब रखा था? देखिए मानव ने चंद्रमा के ऊपर पहला कदम साल उन्नीस सौ उनहत्तर में रखा था, डी सत्य हो जाएगा हमारा, ठीक है। 120, अबी अहमद को दूसरे कार्यकाल के लिए किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? अबी अहमद, ये नाम ध्यान रखिएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा देखिए इथियोपिया के प्रधानमंत्री के रूप में। क्लियर? चलिएगा भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट है, निम्नलिखित से किसने कॉमनवेल्थ पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार जीता है? कॉमनवेल्थ पॉइंट्स ऑफ लाइट पुरस्कार ये जीता है देखिएगा सैयद उस्मान अजहर मकसूसी ने। डी करेक्ट हो जाएगा। नंबर 122, कोपा अमेरिका 2021 किस टीम ने जीता है? कोपा अमेरिका कप 2021 किसने जीता है? ये देखिए अर्जेंटीना ने जीता है। डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, 123 देखिए, विश्व जनसंख्या दिवस हर साल डैश को मनाया जाता है। तो ये हर साल विश्व जनसंख्या दिवस जो है मनाया जाता है 11 जुलाई को। ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक, चलिए 124 देखते हैं। एस्ले बार्टी ने किसे हराकर अपना पहला विंबलडन खिताब जीता? एस्ले बार्टी देखिएगा इन्होंने रिसेंटली ही हराया है कैरोलिना प्लास्कोवा को। सी हमारा यहाँ पे एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। क्लियर? चलिए भाई आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। 125 देखते हैं हम लोग, ठीक है ना। और ध्यान दीजिएगा ये ऑस्ट्रेलिया की हैं एस्ले बार्टी, इनका नाम भी याद रखिएगा एस्ले बार्टी, और ये कहाँ से? ऑस्ट्रेलिया की हैं। और ये कैरोलिना प्लास्कोवा ये रशिया से हैं। 125, ट्विटर ने हाल ही में भारत के लिए नई आईटी नियमों का पालन करने के लिए अपने निवासी शिकायत अधिकारी के रूप में किसे ना, नामित किया है? तो ये ट्विटर ने अभी रिसेंटली ही नामित किया। अगर हम बात कर लें देखिएगा विनय प्रकाश को, डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। 126, संयुक्त राष्ट्र ने युवा एक्टिविस्ट मलाला यूसुफजई को सम्मानित करने के लिए डैश को विश्व मलाला दिवस के रूप में घोषित किया है। तो उन्होंने ये घोषित किया है देखिएगा 12 जुलाई के दिन को, बी करेक्ट हो जाएगा। 127, निम्नलिखित में से किसने विंबलडन चैंपियनशिप 2021 जीता? विंबलडन चैंपियनशिप 2021 जो है देखिए नोवाक जोकोविच ने जीता है, ए करेक्ट हो जाएगा। 128, भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक उद्यान का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? भारत का पहला क्रिप्टोगैमिक उद्यान, इसका उद्घाटन देखिए उत्तराखंड में हुआ है। ठीक है, बी करेक्ट होगा। एक सौ उनतीस, केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने डैश में भारत के पहले निजी एलएनजी सुविधा संयंत्र का उद्घाटन किया है। तो इस सुविधा केंद्र का उद्घाटन जो है देखिएगा नागपुर के अंदर में किया गया है, डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। 130, डॉक्टर पी के वॉरियर का हाल ही में 100 वर्ष के उम्र में उम्र उम्र में निधन हो गया। वह निम्नलिखित से किस क्षेत्र से जुड़े थे? ठीक है, पी के वॉरियर देखिएगा इनका संबंध है किससे? तो आयुर्वेद चिकित्सा से, सी करेक्ट होगा। 131, उस बांग्लादेशी क्रिकेटर का नाम बताइए जिसने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास की घोषणा करी है। तो टेस्ट क्रिकेट से अभी रिसेंटली ही जो बांग्लादेशी प्लेयर है जिसने संन्यास की घोषणा करी है उसका नाम है महमूदुल्लाह रियाद, डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए भाई 132 देखते हैं। श्री गुरु गोविंद सिंह जी का जी की रामायण पुस्तक के लेखक का नाम क्या है? देखिए इस पुस्तक के लेखक हैं बलजीत कौर तुलसी, डी करेक्ट हो जाएगा। 133 देखिए, निम्नलिखित से किसने विंबलडन जूनियर पुरुष का खिताब जीता है? विंबलडन जूनियर पुरुष खिताब ये जीता है समीर बनर्जी ने। बी हमारा यहाँ पे सत्य हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं 134, विश्व जनसंख्या दिवस 2021 की थीम क्या है? विश्व जनसंख्या दिवस 2021 की थीम की अगर हम लोग बात कर ले क्या है, तो ये हो जाएगा the impact of COVID nineteen pandemic on fertility, A correct हो जाएगा। 135, निम्नलिखित से किस फुटबॉल टीम ने यूरोपीय चैंपियनशिप 2020 जीता है? ये चैंपियनशिप जो है ध्यान दीजिएगा ये जीता है इटली ने, बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, प्लेयर ऑफ यूईएफ यूरो 2020 किसे चुना गया है? देखिएगा ये चुना गया, अगर हम बात कर लें जियान लुइगी डोनारुम्मा को, ए करेक्ट हो जाएगा। 137, भारतीय सांस्कृतिक संबंध परिषद आईसीसीआर भारत और किस देश के बीच राजनयिक संबंध को बढ़ावा देने के लिए दिल्ली विश्वविद्यालय में बंगबंधु चेयर की स्थापना करेगा? देखिएगा ये स्थापना कौन करेगा, तो ये करने वाला है बांग्लादेश, डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, 138, जून के लिए ICC women player of the month का नाम बताइए। जून के लिए देखिए ICC player of the month का नाम जून महीने के लिए अगर हम बात कर ले कौन हो जाएगा, तो ये हो जाएंगी सोफी एलेक्स्टोन। 139, निम्नलिखित से किसे जून के लिए ICC player of the month चुना गया है? ठीक है, प्लेयर ऑफ द मंथ किसको चुना गया है, तो ये चुना गया है अगर हम बात कर लें देखिएगा किसे, तो ड्वेन कॉनवे को, डी करेक्ट हो जाएगा। 140, फरवरी 2022 में कौन सा राज्य खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का आयोजन करेगा? देखिएगा इसका आयोजन करने वाला है हरियाणा, ए करेक्ट हो जाएगा हमारा। 141, निम्नलिखित से कौन सा राज्य स्वदेशी आस्था और संस्कृति के लिए नया विभाग बनाएगा? स्वदेशी आस्था और संस्कृति के लिए नया विभाग की बात कर लें, ये बनाएगा असम, बी करेक्ट होगा। 142, निम्नलिखित से किसने यूरो 2020 गोल्डन बूट जीता है? तो ये गोल्डन बूट जीता है देखिए क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने, सी करेक्ट होगा। 143, आईआईटी मद्रास और डैश भारत ने सामवेदान 2021 मेजबानी करने के लिए टीम बनाई है, तो ये टीम बनाया है देखिएगा सोनी ने, डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। 144, निम्नलिखित से किस राज्य ने हिमालयी याक का बीमा करने के लिए नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड के साथ समझौता किया है? तो ये समझौता रिसेंटली ही अभी करा है अरुणाचल प्रदेश में, बी करेक्ट हो जाएगा। 145, निम्नलिखित से किसे बहरीन केरलीय समाज बीकेएस 2021 समाज साहित्यिक पुरस्कार के लिए चुना गया है? देखिएगा ये चुना गया है ओमचेरी एन ए पिल्लई को, सी करेक्ट हो जाएगा। Next, the art of conjuring alternate relatives how information war shapes your world पुस्तक के लेखक का नाम बताना है। इस पुस्तक के लेखक का नाम है शिवम शंकर सिंह और आनंद वेंकट नारायण, बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं। एक सौ सैंतालीस, the struggle within a memoir of emergency पुस्तक के लेखक कौन है? देखिएगा इस पुस्तक के लेखक हैं अशोक चक्रवर्ती, डी करेक्ट हो जाएगा। 148, भारत और डैश के बीच रेल कार्गो आवाजाही को बड़ा बढ़ावा मिला है, बीच बड़ा बढ़ावा मिला है, तो ये बड़ा बढ़ावा मिला है देखिए नेपाल के लिए, ठीक है। एक सौ उनचास हम लोग देखेंगे। हम्म एक सौ उनचास, निम्नलिखित से किस राज्य ने जनसंख्या नीति शुरू की है जिसका उद्देश्य उन जोड़े को प्रोत्साहित करना है जिनका दो से अधिक बच्चे नहीं हैं? तो ये अभी रिसेंटली ही स्टार्ट किया है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने। डी हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। 150 देखते हैं, निम्नलिखित से किस बैंक का लाइसेंस हाल ही में आरबीआई में आरबीआई के द्वारा रद्द कर दिया गया है? तो रिसेंटली ये रद्द किया गया है डॉक्टर शिवजी रामन पाटिल नेगलेकर शहरी सहकारी बैंक का। सी करेक्ट हो जाएगा। तो गाइज ये था हमारा देखिए सेट नंबर दो, और उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छा लगा होगा। कमेंट करके अपने राय हमारे साथ शेयर करिए, अपने स्कोर जरूर जरूर शेयर करिएगा। And if you like the video then do like the video and please share the video, and if you like then also subscribe us. चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Till then take care, bye bye and God bless you all.